दोस्तों मेरा नाम है कुमकुम बिनवाल सर मुंडवाते ही ओले पढ़ने की कहावत अगर किसी पेर इन दिनों फिट बैट दिये ना तो वो अक्षे कुमार है ये साल पता नहीं उन्हें क्या क्या दिन दिखाएगा पताईए पहले तो बैक टू बैक तीन फ्लॉप फिल्म है फिर अंधबक्तों का अक्षे कुमार की फिल्म का बॉयकॉट क्या कम था कि अब अक्षे कुमार को लीगल नोटिस भी पेज दिया है वो भी एक बीजेपी नेता ने अक्षे कुमार की अपकमिंग फिल्म राम सेतु को लेकर बीजेपी नेता सुब्रमन्यम स्वामी ने उन्हें निशाने पर लिया है बीजेपी नेता सुब्रमन्यम स्वामी ने अक्षे को बगाईदा लीगल नोटिस भीज दिया है उन्होंने ट्वीट कर इसकी जानकारी देते हुए कहा मुंबई के सिनिमा या फिर सिनिमवालों को गलत तरीके से चीजे दिखाने की आदत है इसलिए मैंने अपने वकील सत्य सबरवाल के जरिये इनको Intellectual Property Rights की जानकारी के लिए अक्षे कुमार भाटिया और आट लोगों को नोटिस भेजा है अब आप पुछेंगे कि अक्षे कुमार ने अब ऐसा क्या कर दिया कि सुब्रमानियम स्वामी को ने लेगल नोटिस भेजने पड़ा दरसल स्वामी का आरोप है कि अक्षे कुमार की जो अपकमिंग फिल्म है राम सेतू उसको लेकर वो गलत फैक्ट्स तर्शकों के आगे रख रहे हैं वो राम सेतू जिसका जिकर रामायन में भी है इसे पहले अक्षे कुमार को लेकर सुब्रमानियम स्वामी चेता चुके हैं एक महीने पहले ही कि फिल्म में जो बेकर्स हैं और अक्षे कुमार हैं दोनों पर वो केस दर्ज कराएंगे अगर अक्षे कुमार विदेशी नागरिक हैं तो उनकी गिरफतारी हो और उन्हें देश से बेदखल किया जा ये उस वक्त एक महीने पहले सुबरमन्यम स्वामी ने कहा था दोस्तों इस फिल्म में अक्षे कुमार एक आर्केलोजिस्ट का रोल निभा रहे हैं जो भारत और श्री लंका की बीच बने राम सेतों की सचाई पता लगाने में काम करता है और पूरी की पूरी फिल्म उसी के इर्दगिर्द है और जब से इस फिल्म का पोस्टर रिलीज हुआ था तब से अक्षे कुमार लगातार ट्रोल किये जा रहे हैं क्योंकि अब एक पोस्टर में देखिए अक्षे कुमार खड़े हैं अपने हाथ में मशाल लिये कुछ देखने की कोशिश कर रहे हैं उनके साथ में जैकलिन साथ क्या गर रहे हैं ये तो अब तक मजाग की बात थी लेकिन अब हो गया मामला सीरियस क्योंकि मेकर्ज और अक्षे कुमार को अब कानूनी नोटिस का जवाब देना होगा फिल्म की रिलीज से पहले ही अक्षे कुमार की ये फिल्म जिस कानूनी पचड़े में फस्ती करते हैं